नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार में। साथियों, हमारे पशुपालक भाई जो भी भैंसें रखते हैं उनके लिए आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में उनके जो कई सवाल रहते हैं भैंसों के पाली में आने के लक्षणों को लेके। सर मेरी भैंस ऐसे लक्षण प्रकट कर रही है, क्या हीट में है? ऐसे लक्षण प्रकट कर रही है, क्या हीट में है? तो उनके सभी के जवाब आज इस वीडियो में मैं देने वाला हूं। तो साथियों, मैं दीनदयाल ramawat आप सभी का एक बार फिर से धन्यवाद ज्ञापन करता हूं, जो आप हमारे चैनल को इतना लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो साथियों आइए भैंस के हीट के लक्षणों के साथ पूरा वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, भैंस के हीट के जो लक्षण आते हैं कई बार बहुत ही तेज आते हैं, जिन्हें हम फुली हीट बोलते हैं। कई बार थोड़े थोड़े कम आते हैं, जिन्हें हम मीडियम हीट बोलते हैं, और कई बार बिल्कुल भी कम लक्षण प्रकट करते हैं। उसमें पशुपालक की चतुराई बहुत काम आती है, उसे हम साइलेंट हीट बोलते हैं। तो इस वीडियो में मैं तीनों प्रकार की हीट को विस्तार से आपको समझाने वाला हूं, ताकि आपको किसी भी प्रकार की समस्या भैंस के हीट के लक्षणों को पहचानने में नहीं आए। तो साथियों, पहले जो हम बात करते हैं वो बात यह है कि जब भैंस हीट में आती है, यानी उसकी शुरुआत होती है, उससे लेकर के चार से लेकर छह दिन तक वो हीट के लक्षण दिखाती है। उन चार से छह दिन में अलग-अलग लक्षण आते हैं जो आप गौर से सुने। पहला जो दिन है उसमें आपको लगेगा कि आपकी भैंस डोके कर रही है। डोके करने का मतलब क्या होता है? दूध निकालने के बावजूद पावस रही है, बिना समय पावस रही है। तो आप समझ लीजिएगा कि आपकी भैंस हीट में आने वाली है एक दो दिन में। तो एक या दो दिन डोके करने के बाद आपकी भैंस जो है वो गाढ़ा जेरा देती है। जेरा का मतलब है कि एक पदार्थ जो उसके योनि मार्ग से निकलता है, गाढ़ा पदार्थ। इसका मतलब अब उसका दूसरा दिन हुआ है और गाढ़े पदार्थ के बाद तीसरे दिन से वो एकदम से चमकीला पानी जैसा, जिसे हम कांच जैसा पदार्थ कहते हैं, कांच जैसा जेरा कहते हैं, जो अगर जमीन पे गिरता है तो जमीन पे गिरने के बाद हम उसके आर पार आराम से जमीन को देख सकते हैं, यानी एकदम से कांच जैसा होता है। साथियों, ये जो जेरा गिरता है या जिसे तांते गिरना भी कहते हैं, ये कई बार ज्यादा गिरते हैं तो कई बार बहुत ही कम गिरते हैं, यानी जो साइलेंट हीट होती है उसमें बहुत ही कम गिरते हैं। और जेरे गिरने का जो समय है वो एक से लेकर के तीन दिन तक का हो सकता है। साथियों 80 परसेंट भैंसें एक ही दिन पतले तांते देती हैं, लेकिन आजकल ये जो मौसम बदल रहा है इसके हिसाब से जो साइलेंट हीट वाली भैंसें हैं वो दो दिन या तीन तीन दिन तक, कई बार तो चार चार दिन तक तांते देती रहती है, यानी चार चार दिन तक वो हीट में रहती है। तो जो मैन हीट है, जो फुल हीट जिसे हम बोलते हैं, उसमें क्या होगा साथियों, उसमें तांते देना जो ही शुरू होगी और भैंस बोलना शुरू हो जाएगी, यानी रिड़केगी, मुंह से आवाजें निकालेगी। और इसमें जो है ना व्यवहार कई बार उग्र कर लेती है। उग्र का मतलब जो भैंसें खुली होती है वो दूसरी भैंसों पे चढ़ती है। इसके अलावा पूंछ ऊपर करके भागना, इधर उधर भागना, अगर हम खूंटे से बांध भी देते हैं तो चारों तरफ घूमना, बार बार जो है अपने पेशाब को सूंघना और दूसरी भैंसों के भी पेशाब को सूंघना, पूंछ उठा करके और इधर उधर जो लक्षण जो व्यवहार है वो बहुत ज्यादा उग्र हो जाता है। दूध देने में आनाकानी करती है, खाना पीना बंद कर देती है, यानी ऐसे लक्षण फुल हीट के होते हैं। इसके अलावा जो मीडियम हीट आती है, जो थोड़ी कम हीट होती है, उसमें ये लक्षण पहले वाले आते हैं लेकिन थोड़े से कम आते हैं, यानी थोड़ी देर बोली रुक गई, कभी कभी भैंस के ऊपर चढ़ेगी खुली जो है वो, बाकी कभी कभी इधर उधर भागती है, इधर उधर देखना करना, मुंह सूंघना मतलब पेशाब सूंघना, ये जो है वो मीडियम हीट में रहता है। लेकिन पशुपालक भाई को समस्या कब होती है? समस्या होती है साइलेंट हीट को पहचानना, यानी साइलेंट हीट को पहचानना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो उसके लिए हमें विशेष ध्यान देना होगा। तो साइलेंट हीट की पहचान कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। साइलेंट हीट में अक्सर भैंसें तीन दिन तक जेरे देती है, यानी पतले तांते देती है। तांते अगर कम देती है तो हमें मूत्र मार्ग को जहां से पेशाब वो करती है वहां से हमें देखना होगा कि वहां पे ललाई है, वहां पे सूजन आई हुई है। और ये देखने का जो समय है वो या तो आप सुबह जल्दी देखें या शाम को लेट देखें, यानी सुबह जल्दी या शाम को लेट जो है वो साइलेंट हीट वाली अच्छे लक्षण दिखाती है। तो आप इस हिसाब से साइलेंट हीट की पहचान करें। इस प्रकार से साथियों, भैंस जब हीट में आना शुरू होगी, पहले दिन डोके करेगी, दूसरे दिन डोके करने के साथ वो गाढ़ा जेरा देगी सफेद, उसके बाद तीसरे दिन से वो पतला जेरा देगी, यानी जो तांते हैं वो चमकीले आएंगे। वो अगर साइलेंट हीट है तो एक, दो या तीन दिन तक आ सकते हैं। अगर मान लीजिए वो बोल रही है फुली हीट है तो वो जब गाढ़ा जेरा देगी उसके दूसरे दिन जो पतले तांते शुरू करेगी बोलने लग जाएगी, तो हमें पता लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार ये बारह घंटे बोलती है तो कई बार ज्यादा भी बोल जाती है, तो उसका आप उस हिसाब से ध्यान कर लें कि भाई कितने घंटे आपकी भैंस बोली है। जो ही बोलना बंद करें तो आप एआई या क्रॉस करवा दें, वो मैंने अलग वीडियो में बताया है। तो उस हिसाब से जब बोलने लग जाए अच्छी बात है, लेकिन तांते देने लग जाए वो दो या तीन दिन तक तांते देगी, चमकीले। उसके बाद ज्यों ही वो पाली हटाएगी, यानी पाली उतरेगी, जिसे हम पाली तोड़ना कहते हैं, उस समय वापस गाढ़ा जेरा देगी। यह भी आप विशेष ध्यान रखें। यानी गाढ़ा जेरा दिया, फिर पतला दिया, फिर गाढ़ा दिया, इसका मतलब वापस जब गाढ़ा देना लग गई है, इसका मतलब वो हीट हटा चुकी है, यानी पाली से उतर चुकी है। उसकी भी आप पहचान कर लें। इसके अलावा इसमें एक बात और है साथियों ध्यान रखने की, वो बात है हमारी भैंस की हिस्ट्री। यानी हमें पता कैसे चलेगा कि हमारी भैंस साइलेंट हीट में रहेगी या फुली हीट में आएगी या मीडियम हीट में आएगी। इसमें एक फैक्ट ये भी काम करता है साथियों कि पिछली बार जब वो ब्याई थी उस समय किस हीट में आई थी, यानी 80 प्रतिशत भैंसें जो है वो जो पिछली बार हीट में आई थी वही हीट वापस लाती है। यानी कि जो साइलेंट हीट में रहती है, गूंगी पाली रहती है, वो तो गूंगी पाली रहेगी, और जो बोलती है वो बोलेगी। उस हिसाब से भी आप पता कर सकते हैं कि आपकी भैंस साइलेंट रहेगी या बोलेगी।